A very good evening students, I RENU YADAV, your computer teacher. आज हम बच्चों computer के बारे में पढ़ेंगे, computer के मुख्य अंग के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। आपको पता है computer के जो मुख्य अंग होते हैं, हैं वो कौन-कौन से होते हैं? कीबोर्ड, माउस हो गया, सीपीयू हो गया, है ना। Computer एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है जो विभिन्न डिवाइसों को जोड़कर बनाया जाता है, ठीक है। और इन डिवाइसों को हम computer के अंग कहते हैं, ठीक है। हार्डवेयर computer के उन अंगों को कहा जाता है जिन्हें हम अपनी आँखों से देख सकते हैं और हाथों से छू सकते हैं, जैसे ये स्कैनर है, जॉयस्टिक है, कीबोर्ड है, वेबकैम है, माउस है, है ना। इन सब चीज़ों को हम छू सकते हैं और देख सकते हैं। और आउटपुट डिवाइस क्या हो गया आपका, जो आपको उसके रूप में मिलता है, ठीक है। जैसे कि स्क्रीन है, इसमें आपको आउटपुट दिखाई देता है ना आपका, कि आपने जो भी डाला है, स्पीकर है, उसके थ्रू आपको आउटपुट मिलता है, क्योंकि इनपुट से तो आपने डाला और आउटपुट डिवाइस स्पीकर से आपको आवाज़ सुनाई दे रही है, है ना, तो वो आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। नेक्स्ट है आपका, देखिए हम पढ़ेंगे मेमोरी के बारे में, इनपुट डिवाइस के बारे में, output device, pointing device. Pointing device क्या होता है इसमें देखिए इनपुट आउटपुट हम पढ़ चुके हैं, जिसे आप पॉइंट करते हो। कोई भी चीज़ अगर आपको पॉइंट करनी है, कोई डाटा है या इंफॉर्मेशन है या कोई भी ऐसी चीज़ है जो कि आप पॉइंट करना चाहते हो, या एप्लीकेशन है कोई पॉइंट कर रहे हो आप, ठीक है, तो वो होता है आपका, आप किसके थ्रू करते हो, पॉइंटिंग डिवाइस के थ्रू ही तो आप उसे पॉइंट करोगे, ठीक है, इसकी हेल्प से तभी तो कर्सर बढ़ेगा। तो ये क्या होता है आपका पॉइंटिंग डिवाइस, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका आपकी मेमोरी, ठीक है। मेमोरी में हम क्या पढ़ेंगे, जब हम प्रोसेसिंग के लिए इनपुट डिवाइस की सहायता से डाटा और निर्देश computer को देते हैं तो उस डाटा और निर्देशों को computer अपनी मेमोरी में सेव कर लेता है, है ना। कि जो भी इंफॉर्मेशन हम उसको दे रहे हैं computer को, कि आपको मतलब हम अपने कोई भी फाइल है या कोई भी, अ, ऐसी चीज़ है जो कि सॉन्ग है, कोई भी हमारा फेवरेट सॉन्ग है, हम उसके अंदर डाल रहे हैं, है ना, तो वो अपनी मेमोरी में सेव कर लेता है उस चीज़ को, आपके जो निर्देश होते हैं, ठीक है। तो ये आपकी मेमोरी होती है। दो तरह की मेमोरी होती है, फर्स्ट प्राथमिक मेमोरी, दूसरी द्वितीय मेमोरी। इसमें प्राथमिक जो मेमोरी होती है वो आपकी रोम होती है और रैम प्राथमिक मेमोरी में। इसे मुख्य मेमोरी भी कहा जाता है क्योंकि computer इस मेमोरी पर ही काम करता है। इसमें जिन कार्यक्रमों का संपादन करना है उनके संपादन के लिए प्रयोग में आने के लिए आंकड़ों को स्टोर करके रखा जाता है, ठीक है। और इसके कितने पार्ट्स होते हैं, दो पार्ट्स होते हैं। कौन-कौन से होते हैं, रैम और रोम, ठीक है। रैम के बारे में हम पढ़ते हैं, रोम के बारे में, सॉरी, इसे रीड ओनली मेमोरी कहा जाता है, है ना। इसे क्या कहते हैं बेटा, रीड ओनली मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। सूचनाओं को इसमें स्टोर किया जाता है। जो भी आपकी इंफॉर्मेशन होती है, आप उसको स्टोर कर सकते हो इसमें। और रोम जो है चिप इन सूचनाओं को क्रियान्वित करती हैं, ठीक है। जब computer चालू किया जाता है, मीन्स ऑन करते हैं आप computer, तो रोम बायोस बूटिंग के समय computer को चालू करती है, ठीक है। यह तीन प्रकार की होती है जो इस तरह से होती है। रोम प्रोम होती है। प्रोम क्या होता है? Programmable read only memory. PROM का क्या अर्थ होता है बच्चों? प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। इस मेमोरी में किसी प्रोग्राम को केवल एक बार स्टोर किया जा सकता है, परंतु ना तो उसे मिटाया जा सकता है और ना ही उसे संशोधित किया जा सकता है। मतलब ना ही उसके अंदर आप कुछ और अगर ऐड करना चाहते हो या उसे चेंज करना चाहते हो या उसमें कुछ और जैसे क्वेरीज है आप उसको हटा के क्लियर करना चाहते हो, आप नहीं कर सकते हो। एप्रोम होता है erasable programmable read only memory. इस आईसी में स्टोर किया जाता है, इसे पराबैंगनी किरणों के माध्यम से मिटाया जा सकता है, ठीक है। इसे केवल फलस्वरूप यह आईसी दोबारा प्रयोग की जा सकती है, ठीक। नेक्स्ट है आपका एप्रोम, अर्थात electrically programmable read only memory, ठीक है। इलेक्ट्रिकली जो इरेजिबल प्रो पर स्टोर किए गए जो प्रोग्राम होते हैं उसको मिटाने अथवा संशोधित करने के लिए किसी अन्य उपकरण की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। इसे क्या होता है कि कमांड्स जो भी आप देते हो computer में उपलब्ध इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल से इस प्रोग्राम को संशोधित कर देते हैं, ठीक है। रोम चिप्स में जो स्टोर किए गए प्रोग्राम होते हैं उसको मिटाया नहीं जा सकता, परंतु अगर हम एप्रोम एवं ई ई प्रोम का प्रयोग करते हैं तो उसको सुविधानुसार केवल अपनी अकॉर्डिंग आप बस चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट कंटिन्यू हम अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे।